सो हेलो गाइज, अगर आपका बजट है बीस हज़ार या बीस हज़ार से कम और आप आने वाले समय में एक बेस्ट स्मार्टफोन बाई करना चाहते हो तो गाइज इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा बेस्ट स्मार्टफोन अंडर ट्वेंटी के। इनमें आपको फाइव जी स्मार्टफोन भी मिलेंगे, बेस्ट कैमरे स्मार्टफोन भी मिलेंगे और बेस्ट बैटरी बैकअप वाले स्मार्टफोन भी देखने को मिलने वाले हैं। तो ओवरऑल सारे के सारे स्मार्टफोन बीस हज़ार या बीस हज़ार से कम में बेस्ट वैल्यू फॉर मनी होंगे। तो गाइज अगर आप ये सब कुछ जानना चाहते हो तो बिना स्किप के वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में बेल आइकन को भी जरूर दबा ले। दोस्तों बात करते हैं ब्रांड वाइज। सबसे पहले हम बात करते हैं रियलमी की। अगर आप रियलमी के स्मार्टफोन को बाई करना चाहते हो और आपका बजट है बीस हजार रुपये, तो ऐसे में दोस्तों आप रियलमी एक्स सेवन की तरफ जा सकते हो। रियलमी एक्स सेवन का base variant six G B RAM plus one twenty eight G B internal storage के साथ आपको बीस हजार की कीमत में मिलते हैं। ये स्मार्टफोन एक लेटेस्ट लॉन्च स्मार्टफोन है। यहाँ पर आपको फाइव जी नेटवर्क मिलते हैं। मीडियाटेक डायमेंसिटी एट हंड्रेड you का पावरफुल एसओसी दिया गया है। 6.43 इंच की डिस्प्ले मिलती है जो फुल एच डी प्लस के रेजोल्यूशन के साथ और साथ में सुपर एमोलेड पैनल के साथ आते हैं। कॉर्नर पर एक पंच होल कटआउट दिया गया है। 4300 मिली एम्पीयर की बैटरी के साथ 50 वाट के फास्ट चार्जिंग भी ऑफर की गई है। कहीं ना कहीं देखा जाए तो बैटरी बैकअप हमें थोड़ा कम देखने को मिलता है, बट फास्ट चार्जिंग हमें देखने को मिल जाती है। 64 मेगापिक्सल के क्वाड कैमरे का सेटअप और 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। नो डाउट रियलमी एक्स सेवन आपके लिए बीस हजार की कीमत में best value for money smartphone रहने वाला है। अगर हम बात करें रेडमी की, तो गाइस रेडमी की तरफ से भी आपको 15 से बीस हजार में काफी अच्छे स्मार्टफोन फोन मिलते हैं। अगर हम 15,000 की कीमत की बात करें तो 15,000 की कीमत में आप Redmi Note 9 Pro Max smartphone को बाई कर सकते हो। ये स्मार्टफोन अभी के टाइम में आपको 15,000 की कीमत में मिलता है। दोस्तों आज के समय में बहुत ही कम कम प्राइस में आने वाले ऐसे स्मार्टफोन हैं जहां आपको ग्लास बैक मिलता है, लेकिन Redmi 9 Pro Max पर, Note 9 Pro Max पर आपको ग्लास बैक दिया गया है। क्वाड रियर कैमरे का सेटअप मिलता है। प्राइमरी कैमरा 64 मेगापिक्सल का दिया गया है, 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा, 5020 मिली एम्पीयर की बैटरी और 33 वाट की फास्ट चार्जिंग दी गई है। 6.67 इंच की फुल एच डी प्लस वाली डिस्प्ले मिलती है। हालांकि यहाँ आपको कोई भी हाई रिफ्रेश रेट देखने को नहीं मिलेगा। Centre punch hole cutout, Snapdragon 720G का एक पावरफुल एसओसी आपको दिया गया है। नो डाउट 15,000 की कीमत में Redmi Note 9 Pro Max भी आपके लिए बेस्ट वैल्यू फॉर मनी होगा अगर आप किसी Redmi के स्मार्टफोन को बाई करना चाहते हो। तो गाइज अगर हम बात करें नेक्स्ट स्मार्टफोन की, दोस्तों यह आता है Xiaomi की तरफ से। आपको याद होगा Xiaomi ने कुछ दिनों पहले Mi 10i को लॉन्च किया था। हालांकि ये स्मार्टफोन 21,000 की कीमत में लॉन्च किया गया था, बट दोस्तों आप इस स्मार्टफोन को 2000 के डिस्काउंट के साथ बाई कर सकते हो। ये स्मार्टफोन भी स्नैपड्रैगन 750G के पावरफुल एसओसी के साथ आता है। डुअल 5G network मिलते हैं। यहाँ पर आपको एक 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाली डिस्प्ले मिलती है। सेंटर पंच होल कटआउट यहाँ आप लोगों को दिया गया है। तो नो डाउट जो Mi 10i smartphone है ये आपके लिए बेस्ट वैल्यू फॉर मनी है, क्योंकि यहाँ आप लोगों को काफी अच्छी स्पेक्स देखने को मिल जाती है और यहाँ पर आपको जो बैटरी मिलती है वो देखने को मिल जाती है अप्रोक्स 4800 मिली एम्पीयर की और फास्ट चार्जिंग यानी कि 33 वाट की फास्ट चार्जिंग भी यहाँ आपको दी गई है। बट सबसे मेन हाईलाइट फीचर है वो है मोबाइल फोन के कैमरे, क्योंकि यहाँ आपको जो प्राइमरी कैमरा मिलते हैं वो आपको 108 मेगापिक्सल का मिलते हैं। बाकी के आपको 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल सेंसर, दो दो मेगापिक्सल के मैक्रो सेंसर और डेप्थ सेंसर मिल जाते हैं। और यहाँ पर आपको काफी अच्छी सेल्फी कैमरा भी ऑफर किया गया है। नो डाउट गाइज, अगर आपका बजट है 20,000 के आसपास, आप लोग Mi 10i को भी बाई कर सकते हो, जो मेरे हिसाब से आपके लिए best value for money device रहने वाला है। अगर दोस्तों आप Xiaomi की सब ब्रांड यानी कि पोको का स्मार्टफोन बाई करना चाहते हो और आपका बजट है 15 से 20 हज़ार के बीच में, तो ऐसे में पोको की तरफ से कोई ज़्यादा ऑप्शन तो नहीं है। बट अगर आपको पोको का ही कोई स्मार्टफोन बाई करना है तो ऐसे में आप लोग 15 से 16 हज़ार की कीमत में पोको X3 को बाई कर सकते हो। यहाँ पर पोको X3 पर आपको स्नैपड्रैगन 732G का SoC मिल जाता है, 64 मेगापिक्सल के क्वाड कैमरे का सेटअप, 6000 मिली एम्पीयर की मैसिव बैटरी और 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाली एक मैसिव डिस्प्ले यहाँ पर दी गई है। वो सेंटर पंच होल कटआउट मिलता है और इस स्मार्टफोन को आप 16,000 की कीमत में लगभग बाई कर सकते हो। दोस्तों एक बार आप डिस्काउंट वगैरह चेक कर लीजिएगा, क्योंकि मोबाइल फोन के ऊपर ऑफर वगैरह चलते रहते हैं। तो गाइस अब बात करते हैं सैमसंग की। अगर आपका बजट है 20,000 या 20,000 से कम, बट आपको सैमसंग का कोई स्मार्टफोन बाई करना है, तो ऐसे में मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप लोग सैमसंग M51 को बाई कर सकते हो, क्योंकि ये स्मार्टफोन भी आपको अंडर 20K में देखने को मिल जाता है, क्योंकि मोबाइल फोन पर काफ़ी हद तक ऑफर चलते रहते हैं। तो यहाँ पर भी आपको काफ़ी अच्छी डिस्प्ले मिलती है, super AMOLED display, centre punch hole cutout मिलता है, साथ में फुल एच डी प्लस का रेजोल्यूशन दिया गया है। नो डाउट 20,000 की कीमत में मुझे नहीं लगता कि M51 से बेस्ट डिस्प्ले आपको किसी स्मार्टफोन पर देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर स्नैपड्रैगन 730G का SoC देखने को मिलता है और यहाँ पर गाइस आप लोगों को 64 मेगापिक्सल के क्वाड कैमरे का सेटअप ऑफर किया गया है। बट बैटरी के मामले में ये स्मार्टफोन लाजवाब है, क्योंकि यहाँ आपको 7000 मिली एम्पीयर की मैसिव बैटरी, 25 वाट की फास्ट चार्जिंग भी दी गई है। सभी तरह के फीचर्स यहाँ आपको देखने को मिलते हैं। नो डाउट अगर आप सैमसंग जैसी ब्रांड वैल्यू की तरफ जाना चाहते हो तो गैलेक्सी M51 आपके लिए best value for money smartphone रहने वाले हैं। लेटेस्ट लॉन्च किया गया सैमसंग की तरफ से स्मार्टफोन सैमसंग गैलेक्सी F62 को भी आप बाई कर सकते हो, बट आपको करीब तीन हजार रुपये ज्यादा खर्च करने पड़ेंगे। वो स्मार्टफोन भी आपके लिए best value for money mobile phone है। तो गाइस अब बात कर लेते हैं मोटोरोला की, क्योंकि गाइस मोटोरोला की तरफ से भी अब अच्छे अच्छे स्मार्टफोन को लॉन्च किया जाने लगे, बट अभी तक हमें 15,000 की कीमत में मोटो फ्यूजन प्लस का ही ऑप्शन मिलता था, बट अब 20,000 की कीमत में हमें मोटो जी फाइव जी का ऑप्शन देखने को मिल गया है। क्योंकि यहाँ मोटोरोला 5G smartphone पर आपको जो मोटो जी फाइव जी है, यहाँ पर स्नैपड्रैगन 750G का पावरफुल एसओसी मिलता है, डुअल 5G network मिलते हैं, काफ़ी अच्छी डिस्प्ले आपको दी गई है 6.67 इंच की, जो आती है सेंटर पंच होल कटआउट के साथ। 5000 मिली एम्पीयर के काफ़ी बड़ी बैटरी का यूज़ किया गया है। इसे चार्ज करने के लिए 20 वाट की fast charging type C port भी दिया जाता है। 48 मेगापिक्सल के ट्रिपल कैमरे के साथ 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। लेकिन गाइस मोटो जी फाइव जी को खरीदने का फायदा ये होगा कि यहाँ को आप, आप यहाँ पर आपको एकदम क्लीन यूआई यानी कि स्टॉक एंड्रॉइड का एक्सपीरियंस देखने को मिलने वाले हैं। तो नो डाउट मोटोरोला कोई फैन हो अगर आप, तो no doubt Moto G five G आपके लिए best value for money device रहने वाला है। दोस्तों मैंने इस वीडियो में सिर्फ कुछ ही स्मार्टफोन को ऐड किया है। आप लोग सोच रहे होंगे कि भाई आपने तो उस स्मार्टफोन को ऐड नहीं किया है। गाइस जो स्मार्टफोन मुझे बेस्ट लगा मैंने वो स्मार्टफोन आपको इस वीडियो के अंदर बताया है। हालांकि इन स्मार्टफोन से अलग भी आपको लिए काफ़ी सारे ऑप्शन है, जैसे कि Realme 7 Pro 15,000 की कीमत में Realme 7, काफ़ी सारे ऑप्शन है। बट मेरे हिसाब से ये स्मार्टफोन अभी के टाइम में आपके लिए सबसे best value for money device रहने वाले हैं। गाइस अगर आपका बजट कुछ भी हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। आपको जो भी बजट है मैं उस बजट में आपको सबसे best value for money smartphone बताने की कोशिश करूंगा। और गाइस मुझे अपना कीमती कमेंट देकर ज़रूर बताइए कि इन सभी स्मार्टफोन में से आपको सबसे best value for money smartphone कौन सा लगा। और दोस्तों जाते जाते हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साइड में बेल आइकन को जरूर दबा ले। अगर दोस्तों आपको लेटेस्ट टेक्नोलॉजी अपडेट, लीक्स और रूमर्स सबसे पहले देखने हैं तो आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिस पर हम सबसे पहले लेटेस्ट टेक न्यूज़ और दोस्तों लीक्स और रूमर्स की जो अपडेट है वो डालते रहते हैं, तो जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। एक बार जाइए और हमारे Telegram Channel को जरूर से ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए गाइज अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। मुझे पूरी पूरी आशा है कि आपकी वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी। तो तब तक के लिए tata, bye bye, take care.